दोस्तों 19 सितंबर से uae में ipl 2021 का फेज टू जो है वो हो रहा है शुरू, जिसको लेकर हर दिन लगातार बड़ी-बड़ी अपडेट्स जो है हमें देखने को मिल रही है। यहां पर भी काफ़ी सारी अपडेट्स हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, तो आप इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। और दोस्तों uae में आप कौन सी टीम को करने वाले हैं सपोर्ट, आप अपनी राय कमेंट कर कर ज़रूर दें। सबसे पहली जो अपडेट है वो है दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की टीम के लिए, जिनके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट निकल कर आई है स्टीव स्मिथ को लेकर, जहां पर दोस्तों स्टीव स्मिथ ने कंफर्म कर दिया है कि वो uae में जो है वो अवेलेबल रहने वाले हैं, यानी कि वो ipl 2021 के जो बचे हुए इकतीस मुकाबले हैं उनके लिए दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से हमें पूरी तरीके से अवेलेबल नजर आएंगे। साथ ही साथ स्टीव स्मिथ ने यह भी कहा कि वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ऊपर भी निगाहें बना रहे हैं, यानी कि वो स्क्वाड में रहना चाहते हैं ऑस्ट्रेलिया के, और इसी वजह से वो आईपीएल में जो है वो खेलना चाहते हैं। तो अच्छी अपडेट दिल्ली कैपिटल्स की टीम के लिए कि स्टीव स्मिथ uae में जो है वो अवेलेबल रहने वाले हैं। अब बात करें दोस्तों अगली अपडेट की जो कि आ रही है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के स्क्वाड को लेकर, जहां पर बड़ी अपडेट ये कि जोसिया फिलिपी जो है वो यहां पर uae में हमें नजर आएंगे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के स्क्वाड में। जी हां दोस्तों, जोसिया फिलिपी जिन्होंने शुरुआती आईपीएल में अपना नाम जो है वो नहीं दिया था पर्सनल रीजन के कारण, लेकिन अब जब uae में फेज टू खेला जाएगा तो उन्होंने अपने आप को जो है वो कर लिया है अवेलेबल, यानी कि वो हमें uae में नजर आने वाले हैं। आपको बता दें दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ने इनका रिप्लेसमेंट अनाउंस कर दिया था जो कि थे फिन एलन। ऐसे में आरसीबी को डिसाइड करना था कि फिन एलन uae जाएंगे या फिर जोसिया फिलिपी। तो फिन एलन के बारे में आपको बता दें कि इनका सिलेक्शन इस समय न्यूजीलैंड के स्क्वाड में हो चुका है पाकिस्तान दौरे के लिए, और इसीलिए फिन एलन हमें uae जाते हुए नजर नहीं आएंगे। तो आरसीबी के लिए बड़ी अपडेट ये कि जोसिया फिलिपी यहां पर हमें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के स्क्वाड में uae में जो है वो आने वाले हैं नजर। अभी भी दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम को एक बड़ा फैसला लेना है एडम जाम्पा को लेकर, क्योंकि हम सभी को पता है कि टीम जो है एडम जाम्पा का रिप्लेसमेंट अनाउंस करना चाहती है। इसको लेकर अभी तक कोई भी फाइनल अपडेट जो है वो निकल कर नहीं आई है कि एडम जाम्पा uae जाएंगे या फिर उनका रिप्लेसमेंट टीम जो है वो करेगी अनाउंस। बात करते हैं दोस्तों अगली अपडेट की जो कि आ रही है चेन्नई सुपर किंग की टीम के लिए, जहां पर चेन्नई सुपर किंग के सीईओ ने बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने कंफर्मेशन दे दिया है कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के जितने भी प्लेयर हैं चेन्नई सुपर किंग के स्क्वाड में वो सभी दोस्तों uae के लिए अवेलेबल है, यानी कि फेज टू के लिए अवेलेबल है। तो मोइन अली, सैम करन दो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्लैंड के प्लेयर ये दोस्तों अवेलेबल रहने वाले हैं और uae में हमें खेलते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं ऑस्ट्रेलियन प्लेयर की अगर बात करें तो टीम के पास जॉस हैजलवुड है, जेसन बेहरेनडॉर्फ जैसे प्लेयर हैं, तो ये सभी प्लेयर दोस्तों यहां पर अवेलेबल है फेज टू के लिए। ये काफी अच्छी अपडेट चेन्नई सुपर किंग की टीम के लिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ अदर अपडेट की बात करें तो टी वर्ल्ड कप का यहाँ पर पूरा शेड्यूल आईसीसी ने जो है वो अनाउंस कर दिया है, जहां पर इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच का जो मुकाबला है 24 अक्टूबर को हमें जो है वो देखने को मिलने वाला है। अगर आपको पूरा शेड्यूल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का देखना है तो आप हमारे Telegram Channel पर जाकर देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इंडिया और इंग्लैंड के टेस्ट सीरीज की अगर हम बात करें तो तीसरे टेस्ट मुकाबले से पहले इंग्लैंड के लिए कुछ अपडेट निकल कर आई है, जैसे कि पहली अपडेट ये कि मार्क वुड इंजरी के कारण तीसरे टेस्ट मैच से जो है वो बाहर हो सकते हैं। इसके अलावा इंग्लैंड की टीम अपने स्क्वाड में चेंजेस कर रही है। डेविड मलान और जेम्स विंस को ये टीम जो है अपने स्क्वाड में लेकर आ सकती है अपनी बैटिंग को मजबूत करने के लिए। तो दोस्तों ये सारी अपडेट्स इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए थे। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपडेट्स लगातार पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर दबाएं।